Hello friends, welcome to my YouTube channel Ken Zone. तो आज का मेरा टॉपिक है formal charge. ये भी इनऑर्गेनिक का थोड़ा बच्चों को डिफ़िकल्ट टॉपिक लगता है, तो इसलिए मैंने सोचा कि मैं इस पर भी एक वीडियो बना दूँ। तो without wasting any time let's started. So इसका एक फार्मूला होता है, पहले तो एफ सी यानी formal charge is equal to valence shell electron minus L P electron minus one by two into B P electron यानी बॉन्ड पेयर इलेक्ट्रॉन्स। तो मैंने यहाँ पे एक कंपाउंड लेके रखा है एच एन ओ थ्री। बहुत अच्छे से और ध्यान से समझने की कोशिश कीजिएगा, एक बार समझ में आ गया तो सारे क्वेश्चन यदि आप प्रैक्टिस भी नहीं करेंगे ना तो हो जाएंगे। तो इसका मैंने पहले स्ट्रक्चर बना लिया है, ठीक है, स्ट्रक्चर बना लिया, लोन पेयर वगैरह लिख दिया। और आपको स्ट्रक्चर बनाना तो आना चाहिए, ये तो कोई नहीं समझा सकता आपको, ये तो आपको खुद को आना चाहिए। तो मैंने कुछ इस तरह इसका स्ट्रक्चर बना लिया। अब यदि आपको बोले इस स्ट्रक्चर में भी आपको एक स्पेसिफिक पॉइंट दे देगा जिसका आपको formal charge निकालना होगा, तो मैंने वन नंबर दिया है हाइड्रोजन का, तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे हाइड्रोजन का निकाल के रखा है, आप देख सकते हैं। तो हाइड्रोजन के बैलेंस सेल में, मतलब इस फॉर्मूले को आपको फॉलो करना है। तो बैलेंस सेल इलेक्ट्रॉन यानी हाइड्रोजन के बैलेंस सेल में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, एक होता है, तो मैंने एक लिख के रखा है। फिर आ, इसमें लोन पेयर तो होते ही नहीं है, तो lone pair is equal to zero minus one by two हमारे फॉर्मूले में ही था, तो माइनस वन बाई टू। अब ये कितने पेयर बना रहा है, एक पेयर बना रहा है, लेकिन एक बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं और हमको इंटू इलेक्ट्रॉन करने हैं, तो इसलिए bond pair electron into two कर दिया हमने। जब आप इसको माइनस करेंगे यहाँ वन आ जाएगा और टोटल इसमें formal charge ज़ीरो है, इसका मतलब है हाइड्रोजन का जो formal charge है वो ज़ीरो है। अब नंबर टू ऑक्सीजन का हमको निकालना है, तो ऑक्सीजन के आउटर सेल में सिक्स इलेक्ट्रॉन होते हैं। फॉर्मूले में आप देखिए बैलेंस सेल के इलेक्ट्रॉन लिखने हैं पहले, तो बैलेंस सेल के इलेक्ट्रॉन लिख देंगे। अब इसमें बोल रहा है कि लोन पेयर इलेक्ट्रॉन आपको दिख रहे हैं फोर है, इलेक्ट्रॉन फोर है, लेकिन जो लोन पेयर है वो दो है, उसमें इलेक्ट्रॉन फोर है, ठीक है। तो four minus one by two फॉर्मूले में ही है। बॉन्ड पेयर कितने बॉन्ड बना रहा है, दो बना रहा है, एक में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं तो दो में चार इलेक्ट्रॉन होंगे, इज इक्वल टू ज़ीरो। इसका भी ज़ीरो आ जाएगा, छः में चार गए दो, और यहाँ से भी दो आ जाएगा, तो टू और टू माइनस ज़ीरो। तो I hope आपको मेरी formal charge की छोटी सी वीडियो पसंद आई होगी। If you like please like, share, subscribe my channel and press the bell icon, so आपको मेरे वीडियो की अपडेट मिलती रहेगी। Thank you.